जीवन में हम कई अच्छी बातें सुनते हैं, लेकिन क्या होता है कि वो बातें जो होती हैं वो इतनी सारी बातों के साथ मिलकर हमने सुनी होती हैं कि वो एक लाइन की अच्छी बात हमें याद नहीं रहती। तो बेहतर हो कि सिर्फ अच्छी बात ही की जाए, यानी एक मिनट के अंदर, क्योंकि टाइम ड्यूरेशन हमारे पास इतना ही है, समय इतना ही है। तो देखिए साहब, एक अच्छी बात जो मैंने सुनी और जो मैं सुना रहा हूं, हो सकता है वो आपने पहले भी सुनी हो, कि उस इंसान के लिए कभी मत रोइए जो आपको तकलीफ दे करके आपको रोता हुआ छोड़ करके चला गया है, बल्कि उसका शुक्रगुजार होइए, उसको thanks बोलिए कि भैया बहुत बहुत शुक्रिया आपका जो आप हमें छोड़ करके चले गए, क्योंकि इससे हमें एक मौका मिला है कि हम जीवन में आपसे बेहतर इंसान को ढूंढ पाएं। और एक और बात, जो आपसे जलते हैं ना, जो आपसे जेलस होते हैं, उन लोगों से कभी मत चिढ़िए। दरअसल वो आपसे जेलस इसलिए होते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि आप उनसे बेहतर हैं। हाय, कैसे हैं आप? basekminute की बात, नो बकवास। और आज की बात यह है कि जब भी अक्सर आपने कभी किसी दोस्त से पूछा होगा कि और भाई क्या कर रहे हो आजकल, क्या चल रहा है, तो उसने ये जवाब जरूर दिया होगा, ज्यादातर लोग देते हैं कि यार I am working on a plan, एक प्लान मन में आया है, चलो कोई प्लान बनाते हैं। और सच बताइए, आधे से ज्यादा प्लान हवा हवाई होते हैं ना। तो आज का संदेश मेरा यही है कि never tell anyone your plans, show them your results instead. अरे प्लान क्या बताना कि हम क्या कर रहे हैं, क्या प्लान बना रहे हैं, नतीजा बताओ ना, हासिल क्या हुआ, रिजल्ट क्या रहा। बहुत क्लियर एंड लाउड संदेश है, याद रखिएगा और साथ ही अपना ख्याल भी रखिएगा। basekminute की बात, नो बकवास। बहुत बहुत एक बात बतानी है आपको, आ, यकीन दिलाइए किसी को बताएंगे तो नहीं, कसम खाइए। हाँ, यही बात तो बतानी है। होता क्या है कि हम किसी को भी अपना राजदार बना लेते हैं कसम दिला करके कि यार देखो ये ना मैं जो बात है वो सिर्फ तुम्हें ही बता रहा हूं, पर कसम खाओ तुम किसी और को नहीं बताओगे। वो कसम खा भी लेता है। जो नहीं होता वो ये कि वो बात, वो राज राज रह पाती है। होता क्या है कि वो भी अपने किसी दोस्त को कसम दिला करके आपका राज उसे बता देता है, और फिर एक से दो, दो से पांच, पांच से दस, दस से पचास, पचास से सौ, जो राज आपने अपने एक खास दोस्त के साथ शेयर किया था वो सौ लोगों में फैल चुका होता है। मेरा कहना यह है कि जब आप जानते हैं कि यह बात किसी को नहीं पता चलनी चाहिए जो आपके दिल में है या आपके पेट में है, तो किसी को भी मत बताइए ना।
वो हमें फोन नहीं करते, मैसेज भी नहीं करते, हमारा हालचाल भी नहीं लेते। दुनिया भर को तो व्हाट्सएप करते हैं, हमें नहीं करते। मिलते हैं तो नजर फेर लेते हैं, कभी नहीं पूछते कि कैसे हो, क्या हालचाल है, और भी बहुत कुछ। जीवन में तमाम लोगों को लेकर के, चाहे वो रिश्तेदार हों या दोस्त हों, आपको भी ये शिकायतें होंगी। अमा कितनों की फिक्र में दुबले होंगे आप हुँ? मेरी तरह जिंदगी का एक उसूल बना लीजिए। मेरी जिंदगी का क्या उसूल है कि जो पास है बस वही खास है। हुँ? अमा जो मैसेज पे आपसे नहीं जुड़ा, जो आपको फोन नहीं करता, छोड़िए उसकी फिक्र। आसपास जो लोग हैं, जो बहुत करीब हैं, बस उनको देखिए ना। अहमद फराज साहब का एक शेर याद आ गया मुझे, आंख से दूर ना हो दिल से उतर जाएगा, वक्त का क्या है, गुजरता है गुजर जाएगा। basekminute की बात, नो बकवास। वो chaarlog हमारी जिंदगी में बहुत अहमियत रखते हैं, बहुत मायने रखते हैं। कौन chaarlog? वो chaarlog देखेंगे तो क्या कहेंगे, हैं? chaarlog सुनेंगे तो क्या कहेंगे? और इन्हीं चार लोगों की फिक्र में हम उन चार लोगों को भूल जाते हैं जो हमारे इतने करीब होते हैं कि जब हम मुसीबत में हो या संकट में हो तो हमारी मदद के लिए फौरन आ जाते हैं। या फिर जब हम इस दुनिया में नहीं रहते तो वो chaarlog जो हमें कंधा देते हैं। हम ऐसे चार लोगों की फिक्र नहीं करते, उनकी अहमियत नहीं समझ पाते। क्यों? क्योंकि हम जिंदगी भर उन चार लोगों की फिक्र करते रहते हैं जो चार लोग देखेंगे तो क्या कहेंगे, चार लोग सुनेंगे तो क्या कहेंगे, क्या सोचेंगे। जिंदगी में प्रायोरिटीज तय कीजिए कि किन चार लोगों को आपको अहमियत देनी है। देखिए बहुत सी परेशानियां खुद ब खुद दूर हो जाएंगी। basekminute की बात, नो बकवास।